हेलो अवरिवान, वेलकाँ टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एज़ू किसने चैनल में आपका स्वागत है, आज की उटी लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे, वायगरा मेडिसिन के बारे में तो हम सिखेंगे, ये मेडिकेसिन के ब बारे में तो ये दो अलग-अलग स्ट्रेंथ में अवाली बले एक पचास एमजी और दिसरा, उसके डिटेल स्टेडी करते हैं, आज के लेक्चर में, तैस्पर लेक्चर बायमर सर, असेस्टम प्रॉफेसर और फार्मरोक्स, थेंक्यू फर बीन फार्मरोक्स पेमिली अप पर देंडरोड यूजर, एंडरोड अप डाउनलोड करें, आइफ़न यूजर अप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 901631-2020 नमबर पे आप हमें कॉल या वाटसेप कर सकते हैं, अब हमारा जो सेकंड चैनल की जिसका नाम है, मेल जाएगी, तो अब समझते हैं, वाइगरा मेडिसन के बारे में तो यह ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम फॉस्पो डैस्टरेस-5-इंहीटर क्लास की मेडिकेशन कहेते हैं कि जिसको पी-डी-इ फई-ई-वाइव इनहीटर कहा जाता है और यह वाइगरा जो है फाइजर फार्मासोटिकल उसके मेन मेनिफेक्चर है और ये मेडिकेशन पॉपिलरली जो डिजाइन की गई है इस्पेशली जो इरेक्टाल डिस्फंक्शन की लाज में सबसे ज़्यादा यूज की जाती है अब उसके कुछ हिस्ट्री के हम बात करें तो ये मेडिकेशन का ज इस्ट्री के बात करें तो originally ये medication को जब बनाया गया था तो वो especially hypertension वलकि जो high blood pressure का जो problem होता है उसके इलाज में फिर जो chest vein होता है उसके इलाज के लिए बनाई गई थी बड़ आगी जाके ये medication सबसे ज़दा जो ही वो popular हुई erectile dysfunction के इलाज में तो अब समझते हैं उसके basic use के बारे में तो ये especially जो है वो sexual stimulation को enhance करने के लिए use की जाती है पूरूसो के अंदर फिर जो erectile dysfunction का जो problem होता है कि जिसको हम SWAT में ED कहते हैं उसके इलाज में या फिर जो male importancy का जो हम problem करते हैं पूरूसो के अंदर जो हम कहते हैं erectile dysfunction के जो problem तो उसके इलाज में as well as वो problem हो तो आप ये medication जो है वो use कर सकते हैं साथ ही आप जानते हैं उसके दो अलग-अलग versions के बार वे देख 50 mg में ये tablet अविलेबल हो और साथ उसाथ 100 mg में भी अविलेबल हो जब भी किसी को problem है तो खास कर जो 50 mg के जो tablet है उससे ही जो ही वो treatment जो हो शुरू करते हैं या फिर जब भी क medication को जो है दिया जाता है अब बात करेते हैं उसके label की तो label की उपर आप देखोंगे के schedule H लिखा हुआ है मतलब कि जब भी आप उसको retail में बेचते हैं तो बिना prescription के उसको नहीं बेचनी चाहिए prescription medication है यहाँ पे आप देखो RX भी है as well as ये एक red line भी आप देख सकते हैं भी इसका self medication ना करें कि अगर आपको erectile dysfunction का problem है तो ही ये medication यूज करनी है वरना ये medication लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं रहती अब यहाँ पे देखो तो जो 50 mg का strength है उसके उपर यहाँ पे लिखाए कि हर एक film coating tablets के अंदर 50 mg जितना medication जो अबेले हो जबकि यहाँ पे 100 mg जितना medication अबेले होता है साथ ही उसके अंदर जो दुसरे excipents होते है color add कि होए होते हैं कि जैसे titanium dioxide उसके अंदर है indigo carmin aluminium की जो उसको color provide करता है जो tablets की जो आप color देखते है blue color की जो tablets आती है वो special यह जो indigo carmin aluminium लेक करके जो color है उसके करण जो responsible storage की बात करे तो जब भी यह medications को store की जाती है तो below 30 degree Celsius जो उनको store किया जता है moisture से उसको protect किया जता है और सिर्फ और सिर्फ यह medication oral use के लिए है तो proper आपके healthcare providers के guidance के according हूँ यह medication को लेनी चाहिए तो यहाँ पर आप देखो कि जो 50 mg के जो tablets आती है इस तरह से होती है कि यह जो आप देख रहेगे वो 50 mg की है कि जो size में जो 100 mg है उससे completely आप देखो तो half size में जो आप उसको देख सकते हैं फिर आप आप बात करते हैं उसके dose के हम बात करें तो minimum 50 mg dose जो पेशन लेता है before one hour of intercourse तो intercourse के एक गंटे पहले minimum dose आप ले सकते हैं 50 mg का या फिर अगर किसे को complications बहुत ही जादा है तो वो 100 mg ले सकते हैं तो आपके पास दो option बन जाते हैं कि अगर minor condition है minor problem है तो आप 50 mg वाले tablet भी खा सकते हैं और problem थोड़ी ज़्यादा है तो ऐसी condition में आप 100 mg वाले tablet भी ले सकते हैं दोनों options आपके पास available है but proper guidance के साथ ही उसको use करें because जरूरी है कि पहले आपका निदान कराना जरूरी है diagnosis कराना जरूरी हो diagnosis के बादी आपकी condition कितनी खराब है उसके basis पे आप जो हो dose आप ले सकते हैं कि 50 mg लेना है या फिर 100 mg अब आगे बात करते हैं उसके working के कि किस तरह से medication काम करते हैं तो यह medication जैसे हमने सिखा कि वो erectile dysfunction के इलाज में use की जाते हैं कि जिसके problem यह होता है कि जो blood flow होता है वो proper नहीं होता जिसके करन जो erection के problems आते हैं तो यह medication क्या करती है जो muscles होते हैं उनको relax करते हैं साथ हो साथ जो arteries होती हैं उनको relax करते हैं जिससे blood flow जो हो अच्छे से पहुँच सकता है penis के reason में और जिससे erectile dysfunction का जो problem जो हो solve होता है अब ये medications की कुछ हम side effects देखें तो ये medications लेने के बाद dizziness जैसा कुछ लोग feel करते है या फिर सिर्दर जैसा जो हो feel करते है दूसरा कि कुछ लोगों को stomach pain मलब कि पेट में दर्द होने लगता है stomach upset मलब कि gastric discomfort जैसा condition feel करते है नौजय वमीटिंग जैसा feel करे या फिर diarrhea जैसा मलब कि dust जैसी condition feel करे कुछ लोगों को memory related problem होते है back pain होता है फिर अगर किसी को vision related problem होतो उनको problem होते है color identification में जैसे कि अगर आपको green color और blue color के बीच में differentiate करना है तो आप वो नहीं कर पाएंगे उसमें आपको दिक्कत आएगी फिर loss of hearing के अगर कुछ लोगों को जो वो सुनाई देना बंद हो जाए ऐसे भी side effect develop होती है silden naffil के करन ringing in the ear के कान में जैसे कोई गंटी बज रही है ऐसा आप फिल करते है कुछ लोगों के अंदर फिर redness हो जाती है आपके face के उपर या फिर आपके garden के बाग में या फिर stiff nose मलब कि नाक जैसे जकड गई है आपको ऐसा फिल होगा या फिर नाक में से जो है वो bleeding होना सुरू होगी जिसको nose bleed कहते है तो ऐसे कुछ side effects देखने को मिलते है कुछ patients के अंदर अब बात करते हैं उसके warnings की तो किन लोगों को ये medication नहीं खानी है तो सबसे पहले अगर आपको pigmentary retinopathy है कि जो आपकी जो retina है वो अच्छे से मलब की काम नहीं कर रही है आपको vision related already problem है और retinopathy का problem है तो आप ये medication ना खाए फिर leukemia के आप patient है तो भी ये medication को नहीं लेनी है sickle cell anemia के patient है hearing loss या फिर आपको कम सुनाई देता है तो भी ये medication ना खाए heart के patient है या फिर आपका blood pressure जो है वो काफी high रहता है तो ऐसे लोगों को भी ये medication नहीं लेनी है फिर बात करते है उसके permanent contraindications की तो liver problem है अगर आपका liver damage है या फिर liver अच्छे से काम नहीं कर रहा तो आप vigra medicine को यूज ना करे ब्लड pressure आपका कम रहता है कि हमें साब का blood pressure low रहता है तो भी ये medication को यूज ना करे आपकी renal impairment की विमारी है वहले है कि आपके kidneys अच्छे से काम नहीं कर रहे है या फिर आप heart के patient है जो penis जो होता है वो bent रहता है erection के condition में इस type के condition है आपकी तो भी ये medication को यूज ना करे आपके heartbeat जो है वो irregular रहते हैं तो भी वाइगरा को ना खाए और अगर आप stroke के patient है तो भी ये medication को यूज नहीं करनी है तो जरू से subscribe करें हमारा second channel इसका नाम है Hollywood to Hindi excellent के वहाँ पे आप देख पाएंगे अलग-अलग Hollywood के मूज इसको अच्छी picture quality के साथ तो अभी subscribe करें हमारा second channel medicine course आपको मिल जाएगा pharma rocks की app उपर सीखे दवायो के basic use के बारे में dose side effect warning and contraindications को एक साल तक offer devil price में सरल बासा में वो भी pharma rocks की app उपर तो अभी download करें आप pharma rocks, access करें हमारा course whatsapp कर सकते हैं 9016312020 पे तो android user android app download करे, iphone user app store से link आपको description box में मिल जाएगी good luck and all the best आपको जुस्ट